वेल्कम बैक टु मैं चैनल और वेल्कम बैक टु मैं टूदेश वीडियो फ्रेंड्स आज के वीडियो में मैं आपके साथ एक हेर फॉल कॉंट्रूल है टॉनिक के रेशिफ में शेयर करूंगी जो मैं बलाऊंगी रेड ओनियंस से इसे अगर आप लोग वीक में दो बार अपनी स्कैल्प और रेस्ट आप दे हैर यूस कर लोगे तो मेरा गारेंटी है 100% हो से आपके हैर फॉल और डेंडर प्रॉब्लेम 90% खतम हो जाएगा सो वीडाउट फॉर्दर डिले लेट गेट स्टाटिट सो फ्रेंड इस ओनियान हैर टानिक के लिए मुझे चाहिए ओनियान मैं ओनियान को अच्छे से साफ करके पील भी कर लिया इसका आउटर जो लेयर था इसको मैं अभी चॉप करूंगी सो फ्रेंड ब देख सकते हो मैं मेरा है लेंक्त की अकॉर्डिंग साथ' आठ ओनियान को calculations कर लिया बस अब इसे मैं मीक्शर ग्राइंडर में डालकर ग्राइंड कर लोग आप लोग देख सकते हो यह है मेरा ओनियान जूस अब इसे में च्छनी से च्छान लोगी कर दो कर दो है बस मैं जीतना हो सकता था मैं रस निकल लिया इसके साथ में अभी नीम्बू का रस मिक्स्ट करूँगी नीम्बू बहुत अच्छा होता है जी लोगों का हैर में डैंडरॉफ है उस प्रॉब्लेम को सॉल्ब करने के लिए तो इसलिए में में नीम्बू को यूज़ कर रहा हूं अच्छा से इसे मिक्स्ट करना है और मैं इस मिक्शर में रोज मेरी एसेंशियल ओयल को दे दूँगी क्यूंकि रोज मेरी एसेंशियल ओयल हैर ग्रोथ के लिए बहुत ही अच्छा होता है अगर आपके पास यह एसेंशियल ओयल ना हो तो प्लीज कोई भी तेल आइ में ओलीब ओयल हो या फिर नारीयल का तेल हो या फिर कैस्टर ओयल अब कुछ भी ओयल को आप यूज कर सकता हो फिर से में एक अच्छा सा मिक्शर दूँगी इसे बस यह बनके रेडी हो गया अब इसे में में अपनी स्कैल्प में लगाऊंगी फिर अगर कुछ बाचा हुआ रहता है फिर एंट्स में एंड हैर में लगाऊंगी फिर एक घंडा रखके शैंपू कंडिशनर कर लोंगी आप latitude में खिर प्रकाइब बनके बाचा रहता हैना अपंड़ rocky बनके भेंडेवावाँ rings जाने में डाना रहता है यह जिक बनके बनके लाचा हैर में अान में और यहीं है ह ब elemental के घंट भीज़ः आख? झाल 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 जो घंटी बटन आएगा उसे भी प्रेस कर लेना ताकि में जब वीडियो डालू तो आपके बास तोटिफिकेशन जाए और आपो वीडियो पहले देख पहें फिलल आज के लिए इतना ही मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तिल देन बाबाई झाल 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 झाल